एक शाम खाली पन्ने को हाथ में लेके मैं ज़िंदगी के बारे में सोच रहा था। दरअसल मेरे कलम को लिखने की इच्छा थी और मुझे सोचने की। उन खाली पन्नों में अपनी ज़िंदगी की परछाई देख रहा था। तभी एक खास मित्र का एक खास सवाल याद आया। रॉय, कैसे पता चले कि कौन से Rishte अंत तक चलेंगे? मैं इस प्रश्न के उत्तर को ढूंढने में लग गया। सबसे पहले मैंने अपनी आंखों से नज़रिए का चश्मा हटाया। यह सुनने में जितना ही सरल है, करने में उतना ही कठिन। बहुत देर तक मुझे दुनिया नज़र नहीं आई। धुंधला, परछाई, अंधेरा, असमंजस। फिर मैंने अपनी कहानियों को एक शिक्षक के नज़र से देखा, उनका मूल्यांकन करने के लिए, उनमें कमियां निकालने के लिए। कुछ कहानी की शुरुआत आंखों से होती है। आंखें दिल का वो शरारती बच्चा है जो उछल कूद करता है और फिर जिद करता है कि मुझे वो चाहिए, वो जिसकी आंखें थोड़ी गहरी हैं, वो जिसका रंग थोड़ा साफ है, वो जिसकी जुल्फ़ें थोड़ी घनी हैं, वो जिसके चेहरे पे थोड़ा नूर है। दिल फिर उन आंखों से आंखें मिलाता है, अगर वो मुस्कुरा दे दिल पिघल जाता है। आंखों से शुरू हुई कहानियां लेकिन आंखों पे ही खत्म होती हैं, क्योंकि आंखें चंचल हैं और आंखें शरारती। कोई आंखों में बस भी जल्दी जाता है तो कोई आंखों को खलने भी जल्दी लगता है। जितना आसान आंखों का तारा होना है, उतना ही आसान आंखों में धूल झोंकना। और हम कितना भी मना क्यों ना करें, इंसान वक्त और हालात के हिसाब से बदल ही जाते हैं। और आंखों के पास खुद का दिमाग कहाँ। कहानी का अंत, दिल में मायूसी, आंखों में आंसू। कुछ कहानियों की शुरुआत दिमाग से होती है, सोच जान के, नाप तौल के, समझ बूझ के। यहां गुणों को गिना जाता है। कहानी के इस मोड़ पे Rishte का मूल्यांकन करने वाले शिक्षक को खुशी है, पर ना जाने क्यों मैं नजरिए का चश्मा पहन रहा हूं। आप मुझे नादान ही कहें, पर जब तक वो पागलपन ना हो, वो फितूर ना हो, वो नशा ना हो, रिश्ता हो पर प्यार ना हो, ऐसे Rishte से तो व्यापार भला। हो सकता है ये समझौता किसी किसी को पसंद आए, पर मेरा दिल मेरे मित्र को ये उत्तर देने की अनुमति नहीं देता। कुछ रिश्तों की शुरुआत दिल से होती है, जब कोई बिना कहे आपकी खामोशियां पढ़ने लगे, जब कोई बिना कहे आपकी खामोशियां पढ़ने लगे, जब वो आपकी सारी बातें समझने लगे, जब दोनों पागल हो या दोनों समझदार हो, जब दोनों जिद्दी हो या दोनों जिम्मेदार हो, जब वो सिर्फ आपके घाव देखे ना, महसूस करे, वो आपको गले लगाए, आपको महफूज करे। कहानी के इस भाग को जानबूझ के सुर और संगीत दिया गया है ताकि आपको लगे कि यही Rishte हैं जो अंत तक चलेंगे, पर ऐसा नहीं है, क्योंकि ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पे हमारा वश नहीं चलता है, जैसे दूरी, दिशा, दशा, कर्म, कला, कर्तव्य। कुछ Rishte दर्द से जुड़े होते हैं, पर क्या ये अंत तक चलते हैं? पता नहीं। तो फिर तो सवाल रह गया कि कौन से Rishte अंत तक चलते हैं। कहानी की शुरुआत कैसे भी हो, बीच में भले ही किरदार थोड़े बदल जाएं, Rishte चलते हैं जिद से। समय आता है जब सामने वाले पे बहुत प्यार आता है, उनकी अदाओं पे, उनके इशारों पे, उनके दुआओं पे। वक्त आता है जब सामने वाले पे बहुत गुस्सा आता है, उनकी हसरतों पे, उनकी हरकतों पे, उनके करतबों पे। पर जहां जिद होती है कि कुछ भी हो जाए अलग ना होंगे, जहां जिद होती है कि कुछ भी हो जाए अलग ना होंगे, ज़रूरत पड़ेगी तो साथ हम देंगे, गलती होगी तो माफ़ कर देंगे। जब तुम तुम ना रहो, जब हम हम ना रहें, उस वक्त भी नहीं जाएंगे। तुम्हारी धूप में, तुम्हारी छाँव में, तुम्हारी खुशियों में, तुम्हारे घाव में, तुम भले ही दूर कर दो, हम फिर भी नहीं जाएंगे। या तो तुम्हें पूरा पालेंगे या खुद को भी नहीं चाहेंगे। ऐसे Rishte या तो तुम्हें पूरा पालेंगे या खुद को भी नहीं चाहेंगे। ऐसे Rishte, ऐसे लोग हमेशा रहते हैं। इस कहानी में, इसके बाद हर कहानी में, इस ज़िंदगी में, इसके बाद हर ज़िंदगी में, मेरे मित्र के सवाल पूछने से पहले, मेरे उत्तर लिखने के बाद, ऐसे Rishte, ऐसे लोग हमेशा रहते हैं। Thank you. और इस कहानी के पीछे का जो इंस्पिरेशन है वो बॉब मार्ले हैं, आपने सुना होगा नाम। उनका एक कोट है कि in the end the truth is in the end everyone is going to hurt you. The truth is in the end everyone is going to hurt you. You have to find the people's worth suffering for. Thank you.